उत्तर प्रदेश के ग्रेटर नोएडा के ग्राम कुलेसरा से एक बहुत बड़ी खबर, आज छठ पूजा का त्यौहार बड़ी धूमधाम से मनाया गया। दोस्तों, छठ पूजा त्यौहार एक हिंदू धर्म का त्यौहार है, लेकिन इसको सभी धर्म के लोग मान्यता देते हैं, यानी कि इसको किसी भी धर्म के लोग मना सकते हैं। और दोस्तों, इस त्यौहार में भगवान सूरज की पूजा की जाती है। दोस्तों, मैं किसी भी धर्म पर और किसी भी त्यौहार पर ज़्यादा टिप्पणी नहीं करना चाहता हूं, क्योंकि मुझे अधिक जानकारी नहीं है। लेकिन जहां तक मैंने लोगों से बातचीत की है, तो आखिर ये छठ पूजा क्यों मनाई जाती है। दोस्तों, इसमें छठ पूजा कुछ लोग तीन दिन की मनाते हैं, कुछ लोग चार दिन की। इसमें चारों दिन पूजा होती है, यानी कि पहले दिन जब पूजा होती है सूरज भगवान की, यानी कि सूर्य देवता की जब पूजा होती है, तो उसके बाद उस दिन ये घिया और चने की दाल को घिया बनाते हैं। उस दिन घिया और चने की दाल का सेवन किया जाता है, घिया मतलब लौकी, तो उस दिन ये खाते हैं। अगले दिन ये 24 घंटे का एक फास्ट रखते हैं, यानी कि व्रत रखते हैं, जो कि 24 घंटे बाद खुलता है। तो दोस्तों, जैसे देखते हैं कि साल भर में एक ही बार सफाई होती है इस नहर की, और बहुत ही बढ़िया तरीके से सभी धर्म के लोग, हिंदू धर्म के लोग या अन्य कई धर्म के लोग भी इसको मनाते हैं। और इसमें कोई जात बिरादरी का मतलब नहीं है, इससे कोई भी कोई भी कास्ट, कोई भी जात इसको मना सकता है। दूसरी तरफ ये ग्रेटर नोएडा सेक्टर बीटा टू की तस्वीर है। यहाँ पर इस तरह से छठ पूजा मनाई जाती है। इन लोगों ने एक पार्क के अंदर एक छोटी सी नहर बनाई हुई है, जिसके चारों तरफ ये अपनी अपनी जगह रिजर्व करके बैठ जाते हैं और वहाँ पर ये सुबह शाम छठ की पूजा करते हैं। दोस्तों, सूरज निकलने से पहले और सूरज निकलने के बाद ये दोनों समय भगवान सूरज यानी कि सूर्य देवता की पूजा करते हैं। और बहुत से लोगों का मानना है कि इस पूजा से बहुत बड़े-बड़े रोग दूर हो जाते हैं, जैसे कि चर्म रोग और कैंसर, दुनिया भर के जितने भी बड़े-बड़े रोग हैं वो इस पूजा करने के बाद ख़त्म हो जाते हैं। या कुछ लोग जो मनोकामना करते हैं कि भगवान मेरी ये विश पूरी हो जाए, मैं छठ पूजा करूंगा या मैं छठ पूजा का फास्ट रखूंगा, तो बहुत से लोगों का ये मानना है कि उनके इस व्रत बोलने से उनकी जो है मनोकामना पूरी हो जाती है। तो दोस्तों, ये एक बहुत ही पवित्र और एक बहुत बड़ा त्यौहार है। जिस तरह से दिवाली, होली, ईद या बकरीद है, उस तरह से छठ पूजा भी एक बड़ा त्यौहार है और इसमें गवर्नमेंट सरकारी छुट्टी होती है। दोस्तों, छठ पूजा दिवाली के छः दिन बाद आता है, छः दिन या पाँच दिन लगभग इस समय ही आता है। तो दोस्तों, ये बहुत ही धूमधाम से मनाया जाता है, इसमें मेला लगता है और बच्चे से लेके बूढ़ों तक सभी वर्ग के लोग इसमें पूजा करते हैं। और ये लोग सुबह यानी कि सूर्य निकलने से पहले ही आ जाते हैं और लगभग चार या तीन बजे आसपास आके बैठ जाते हैं। उसके बाद पूजा करते हैं, सूर्य निकलने के बाद ही चले जाते हैं, शाम सूर्य ढलने से पहले फिर आकर पूजा करते हैं। तो दोस्तों, ये एक बहुत बड़ा त्यौहार है और आप भी किसी चीज़ की ख्वाहिश रखते हैं, किसी चीज़ की विश रखते हैं, तो आप इस धर्म के जरिए अपनी विश को भगवान से पूरा करा सकते हैं। या फिर कोई ऐसी मनोकामना है जो आप चाहते हो कि मेरी ये पूरी हो जाए, तो बहुत से लोगों का मानना है, यानी कि लाखों करोड़ों लोगों का मानना है कि पूजा के व्रत से और छठ पूजा से बहुत सारी मनोकामनाएं पूरी हो जाती है। दोस्तों, अगर वीडियो में कोई गलती हो तो मुझे माफ़ करना, क्योंकि मैं सही से आपको समझा नहीं पाया हूँ कि छठ पूजा त्यौहार दोस्तों जैसे कि एक बहुत बड़ा त्यौहार है और बहुत से लोगों की इस त्यौहार में बहुत बड़ी श्रद्धा है। तो दोस्तों मैं ज़्यादा नहीं समझा पाऊँगा, बस मैं माफ़ी चाहता हूँ। मैंने जितना आपको बताया वो आपको अच्छा लगा है तो वीडियो प्लीज़ लाइक करें, नहीं तो डिसलाइक कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद। दोस्तों, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो हमारे वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों और रिश्तेदारों में शेयर करें। लाल बटन दबाकर हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आपको पूरे भारत से जुड़ी लेटेस्ट खबरों की जानकारी मिलती रहे। वीडियो संबंधित किसी प्रकार की सहायता के लिए हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद।